Hello everyone, thanks for watching your favourite YouTube channel IELTS Plaza. Welcome back in another video. आज की ये जो वीडियो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं आपका स्पीकिंग का मॉड्यूल। जिन बच्चों ने अपना जो एग्ज़ाम नवंबर या फिर दिसंबर मंथ में फिल कर दिया है और उनकी स्पीकिंग है और उनको डर भी काफ़ी लग रहा है और उन, उनको कोई गाइड करने वाला भी नहीं है भी क्या अंदर जाकर हो सकता है और किन बातों का हमने ध्यान रखना है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही कुछ बताने वाला हूँ, कुछ ऐसी गलतियाँ जो कि आपने बिल्कुल भी नहीं करनी और कुछ इंपॉर्टेंट जो टिप्स है वो आपको मैं स्पीकिंग के एग्जाम के लिए देने वाला हूँ। काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, वीडियो के लास्ट तक बने रहना और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर देना ताकि उनका भी बैंड स्कोर आ सके और आप उनके साथ ही अपनी ड्रीम कंट्री में जा सको। तो चलिए शुरू करते हैं। उसके पहले ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फर्स्ट चीज़ जो कि आपने माइंड में रखनी है, try to understand the demand of question. काफ़ी सिंपल सी चीज़ है, बेसिक सी चीज़ है, पर मैं आपको बता रहा हूँ ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मान लीजिए एग्जामिनर आपसे फॉलोअप में, ये मेरे साथ हुआ था, एग्जामिनर की डिमांड कुछ और थी और मैं कुछ और बोल रहा था। फॉर इंस्टेंस एग्जामिनर ने पूछा पर्टिकुलर चीज़ का ओल्ड पीपल पर क्या इम्पैक्ट पड़ता है और मैं बता रहा था कि पूरे ह्यूमन काइंड पर, पूरे पीपल पर, पूरे वर्ल्ड पर क्या फ़र्क पड़ता है, और उसने मुझे टोका कि मैंने तुमसे ये पूछा है और तुम इस पर बोलो, ठीक है। और जब उसने कहा कि किसी चीज़ का पूरे वर्ल्ड पर क्या असर होता है, इम्पैक्ट पड़ता है, उस समय मैं अपने ऊपर बोल रहा था कि मेरी लाइफ पर क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें होती हैं, आपको डिमांड को ज़रूर से अंडरस्टैंड करना है कि एग्जामिनर आपसे पूछ क्या रहा है, जो वो पूछ रहा है उसी का आपने आंसर करना है। बच्चों को ये चीज़ कोई बताता नहीं है, पर मेरे साथ हुई है तो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। मैं चाहता हूँ कि आपके साथ ऐसी ना हो, क्योंकि इसी गलती के कारण मेरा बैंड स्कोर थोड़ा सा कम रह गया था। मेरा बैंड स्कोर स्पीकिंग में सिक्स ही आया था, पर मेरा जो लेवल था वो सेवन तक का, का था। मैं बैंड स्कोर ले सकता था, पर कोई बात नहीं, कोई पर जो गलतियां मैंने की है वो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, वो आप बिल्कुल भी मत करना। और जो मेरा एक्सपीरियंस है वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। ये सबसे बड़ी मिस्टेक है जिसकी वजह से मुझे पर्सनली लगता है कि मेरा बैंड स्कोर इम्पैक्ट हुआ है, मेरे बैंड स्कोर पर इम्पैक्ट पड़ा है। तो सेकंड चीज़ है स्माइल ऑन फेस, क्योंकि जो बच्चे पहली बार एग्जाम देने जाते हैं तो मोस्टली जो स्टूडेंट होते हैं वो ट्वेल्थ पास आउट होते हैं और उनको इतनी जो लाइफ के बारे में पता नहीं होता, उन्होंने कभी कोई इंटरव्यू नहीं दी होती, वो उन्होंने कभी इतना बाहर नहीं निकले होते। मोस्टली जो गर्ल्स होती हैं उनको भी जो काफ़ी प्रॉब्लम आती है। आ, हमारी जो आ, उस डर के कारण हम काफ़ी डर जाते हैं, नर्वस हो जाते हैं और एग्जामिनर को लगता है कि बच्चा नर्वस है और मैं इसको कह सकते हैं कि डिस्ट्रैक्ट कर सकती हूँ, इसको उलझा सकती हूँ। पर एक चीज़ जो आपको इस चीज़ से बचा सकती है वो है स्माइल।
क्योंकि जब मेरा एग्ज़ाम था मैं भी थोड़ा सा डरा हुआ था, पर एक चीज़ जो कि मैंने अपने अपनी फेस पर रखी वो थी स्माइल। मैं स्माइल के साथ ही एग्जामिनर का आंसर दे रहा था। अंदर से मैं डरा हुआ था, पर एग्जामिनर को मैं शो कर रहा था कि मैं बहुत ही कॉन्फिडेंट हूँ। आप जो भी मुझसे पूछ रहे हो उसका मैं जो जवाब है वो कॉन्फिडेंट के साथ दे रहा हूँ। I think ये जो चीज़ है इसकी वजह से मेरा बैंड स्कोर सिक्स से कम नहीं रहा। और आगे चलते हैं जी, आई कंटेक्ट। आई कंटेक्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि जो आईडीपी के एग्जामिनर होते हैं वो ऐसा ही कुछ करते हैं। मैं आपको बताता हूँ फॉर इंस्टेंस जो मेरे साथ हुआ था, आ, क्योंकि जब मैं एग्ज़ाम देने गया, कई बार हम एग्जामिनर से डर जाते हैं ना, आपको पता ही होता है, और उनका जो कह सकते हैं कि इन्वायरमेंट होता है, एटमॉस्फेयर होता है, वो भी इस प्रकार का बनाया होता है। मेरी जो स्पीकिंग थी वो पंजाब के बरनाला सिटी में थी। बरनाला सिटी में जो एक होटल है और उसकी सेकंड फ्लोर पर वो एग्ज़ाम रूम था, मतलब कि स्पीकिंग, जहाँ पर स्पीकिंग का एग्जामिनर बैठी थी, और उसका जो पर्दा था उस रूम का वो हटाया हुआ था और बाहर से सब कुछ दिखाई दे रहा था और मेरा ध्यान सीधा बाहर जा रहा था। पर उस समय मैंने अपने आप को रोका, मैंने एग्जामिनर के साथ आई कंटेक्ट बनाकर रखा, क्योंकि बाहर जो कुछ हो रहा था, बिल्डिंग्स थी वो ईजिली दिखाई दे रही थी, जो मिरर था वो भी काफ़ी बड़ा था, पर मैंने एग्जामिनर के आगे जो आई कंटेक्ट बनाकर रखा। तो ये वो चीज़ है जिन चीज़ों ने मेरी हेल्प की। आगे बढ़ते हैं, टेक प्रॉपर वन मिनट। आपको पता होता है कि एग्जामिनर आपको क्यू कार्ड प्रिपेयर करने के लिए वन मिनट देता है ना, पर कुछ बच्चे क्या करते हैं कि क्यू कार्ड नोट किया, उसके बुलेट पॉइंट नोट किया और उसके बाद एग्जामिनर को कहते हैं, मतलब कि ट्वेंटी सेकंड ट्वेंटी फाइव सेकंड के बाद कहते हैं कि I am done, now I am ready. I think this is the biggest mistake you will know, मतलब कि आपको जिम जो मिस्टेक है वो नहीं करनी चाहिए। इसके साथ ये शो होता है कि आप काफ़ी ओवर ओवर कॉन्फिडेंट हैं और एग्जामिनर फिर आपको ज़्यादा आपका कह सकते हैं कि जो फॉलोअप पार्ट है उसको लंबा भी कर सकता है कि हाँ तुमने जल्दी से जो क्यू कार्ड प्रिपेयर किया था, देखते हैं तुमको कितनी इंग्लिश आती है। आप अपना जो प्रॉपर वन मिनट लो, अगर आपने उसके जो बुलेट पॉइंट कोई आपने चीज़ नोट करनी है करो या फिर ना करो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। पर अपनी जो आँखें हैं और आपका अपना आपका जो पेन है वो आपकी उसी जो पेपर उसने नोट्स आपको दिए उस पर होना चाहिए। जब एग्जामिनर आपको कहेगा कि आपका जो टाइम है वो समाप्त हो चुका है, अब आपको बोलना होगा, उस टाइम ही आपने अपना जो बोलना है वो स्टार्ट करना है। इसके साथ काफ़ी अच्छा जो इम्पैक्ट है वो पड़ जाता है। तो नेक्स्ट जो चीज़ है वो है फ्लुएंसी। I think अगर आप बेस्ट स्कोर, अच्छा स्कोर करना चाहते हैं अपने आईएल्स के स्पीकिंग के मॉड्यूल में, तो एक ही चीज़ मैटर करती है मेरे अकॉर्डिंग, मतलब कि एक ही चीज़ नहीं जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो है फ्लुएंसी। क्योंकि आ, मेरा जो क्यू कार्ड का पार्ट था वो काफ़ी अच्छा था और मुझे क्यू कार्ड आया था describe a time when I gave talk to my friend. तो ये वाला जो मेरा क्यू कार्ड था और इस क्यू कार्ड को मैंने बहुत अच्छे से बोला, मेरा एक भी पाउस नहीं था, एज वेल एज मेरी फ्लुएंसी काफ़ी अच्छी थी, मैं कॉन्फिडेंट के साथ वो क्यू कार्ड बोला। तो ये वो चीज़ है जिसकी वजह से मेरा बैंड स्कोर आया। तो मैं आपको यही कहना चाहता हूँ कि आपने अपनी जो फ्लुएंसी है वो मेंटेन करने की पूरी से पूरी कोशिश करनी है, आपने पाउस नहीं लेकर आना, ठीक है। तो ये चीज़ें कुछ इंपॉर्टेंट होती हैं जो आपको बैंड स्कोर तक लेकर जा सकती हैं। जो लास्ट वाली चीज़ जी जी का ये जो काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है वो होते हैं एग्जामिनर के एक्सप्रेशन।
लास्ट पार्ट पर आते आते, फॉलोअप के पास आते आते एग्जामिनर मुझे भी एक्सप्रेशन दे रही थी, जैसे कि वो अपना सिर हिला रही थी, वो आपके लिप्स के साथ कुछ और कर रही थी, मतलब कि मुझे वो ऐसा शो कर रही थी कि मैं गलत बोल रहा हूँ। सबसे पहले तो मैंने रुकना चाहा, पर मैंने सोचा कि मैं क्यों रुकूं, अगर मैं रुक गया तो ना तो वो तो क्वेश्चन रिपीट करेगी और मेरा जो वो रुकना था वो पॉज में गिना जाएगा और मेरा जो बैंड स्कोर उसके साथ इम्पैक्ट पड़ेगा। मैं उस टाइम रुका नहीं, जो मेरे मन में आया मैं बोलता रहा। और इवन कि उस समय मुझे कुछ समझ भी नहीं आ रहा था। अंदर जाकर जो बच्चे पहली बार एग्ज़ाम देने एग्ज़ाम देने जाते हैं उनके साथ काफ़ी होता है, वो सब कुछ ही भूल जाते हैं, कुछ हमारे ईडियम नहीं याद रहते। और उस टाइम मुझे नहीं पता कि मैं किस सेंटेंस में किस टेंस में बोल रहा था, पर मैंने एक ही चीज़ मेंटेन कर कर रखी, वो थी अपनी फ्लुएंसी, आई कंटेक्ट बना कर रखा, फेस पर स्माइल रखी, कॉन्फिडेंस के साथ बोलता रहा। अंदर से मेरा जो दिल था वो डर रहा था, पर फिर भी मैं बोलता रहा। तो उन चीज़ों की वजह से मुझे लगता है कि बैंड स्कोर आ गया। बाकी आपने ये चीज़ें जो अपने माइंड में रखनी है और आपका जो बैंड स्कोर है वो काफ़ी अच्छा आ सकता है अगर आपकी जो स्पीकिंग है वो ऑफलाइन है। और ऑनलाइन तो काफ़ी थोड़ा सा थोड़ा सा ईजी हो जाता है क्योंकि एग्जामिनर आपके दूर बैठा होता है और आपका जो एक्सप्रेशन है, आपका डर है, वो जज नहीं कर पाता जितना आपका ऑफलाइन जो एग्जामिनर है वो जज कर पाता है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो कि आपने माइंड में रखनी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। Thank you so much.